नमस्कार, इंद्राक्षी धाम में दर्शुकों आप सभी का महारदिक स्वागत करते हैं, आप सब बहुत-बहुत बदाई के पात्रे हैं, भगवती सभी के ऊपर अपनी महती किर्पा वर्सा रही हैं, और जीवन है, इस जीवन में हमें सोने का भी समय मिलता है, जागने का भी समय मिलता है, भोजन खाने का भी समय मिलता है, लेकिन इस जीवन में बहुत लोगों को पूजा पाट करने का समय नहीं मिलता है, सेर, सपाटा, गुहुमना हर चीज का समय मिलता है लेकिन भगवान के नाम पे बैठने का समय नहीं मिलता है तो ये भगवान की कोई इच्छा है कि आपको पकड़ के वो बिठा लेते हैं कि भगवान जब सुबह के साथ बचते हैं या शाम के साथ बचते हैं ये जब आपके दिमाग में मैं ऐसी चीज़े डालता हूँ तो बेटा आप इस ध्यान साथना से जुड़ जाते हैं। है ना भगवान के इच्छा ये वो पकड़के बिठा लेते हैं। तो हम तो कहते हैं कि हमारे परमात्मे की इच्छा हमारे प्रती जीवन की आखरी सांस तक बनी रहे हम सब उस परमपिता परमेश्वर की बहुत अच्छी संताने हैं और हम सब उनसे जुड़े रहे हैं। आज जिनका जनम दिवस है और जिनकी मेरिज अन्वरसरी है सभी को मेरी तरफ से बहुत बहुत शुब काम नाएं। आज जो लोग किसी नई काम पर जाने वाले हैं इश्वर की क्रपा से आपके कारिस्श न हों आपका जिनका स्वास्ते बहुत कमजोर रहता है मा इंद्राक्षी की क्रपा से आपका स्वास्ते स्वस्त रहें। अब देखेगे दर्शो को आज इस कारिक्रम में आपके साथ बाते करते करते पूरे 18 दिन हो गए आज अठारवा इस कारिक्रम का पार्ट है कैसे 18 दिन बीतती चले गए और मैं तो चाहता हूँ जीवन के सारे च्छन आप लोग के संग वयतीत होते रहें इंद्राक्षी धाम में हम आप सबको बुलाएंगे और एक संदेश ये भी है कि बहुत लोग जो दिख्षा के चुक हैं जो दिख्षा लेना चाहते हैं एक बड़ी संख्या में आप सब लोग अपना नाम लिखवा रहे हैं अब एक सवाल और आ रहा है कि हाजारों लोगों दिख्षा लेने के लिए हमारे संस्थान में अपना नाम दर्ज कराया है तो दिख्षा का कारिकरम कैसी रहेगा यह भी एक बार इसके एपिसोड थोड़ा और होने दीजिएगा और थोड़ा सा हम भी और विचार कर लें कि कैसी विवस्तित तरीके से हम दिख्षा के कारिक करम को अच्छे से संपन कर सकें ताकि आप सब लोग हमारे साथ जर्म जर्मांतर के लिए जुड़ सकें तो थोड़ा सा जिन लोगों ने अपने नाम नंबर लिखवाए हैं धीरज धरें और साथ ही जो हमारे नई दर्शक हैं जो जुड़ना चाहते हैं दिख्षा लेना च शिख्षक की भाती एक टीचर की भाती वो हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं कि साब एक शिख्षक जैसे अपने स्टुडेंट को अपने शिश्चे को डिसीपल को समय समय पे समझाता रहता है गाइड करता रहता है तो ऐसे ही यह आप हमसे कहीं आध्यात्मिक छेत्र की प् और इसे जीवन के कल्यान के लिए हमसे जुड़ना चाहते हैं आपको हम स्वागत करते हैं आप अपने फोर नंबर फ्रॉम आप कहां से बोल रहे हैं कहां रहते हैं यह सारी चीज आप हमारे संस्तान में सुबा दस से लेकर के श्याम च्छे के बीच में लिखवा दिया करे अब एक बहुत इंपर्टेंट सवाल आज हमारे पास फिर पहुचा है रिंकू सागर का ये बिजनोर से हमें लिखते हैं क्या लिखते हैं इन्होंने अपना कुछ हम से पूछा है और उसी के यवज में बहुत सारी चीज़ें आपको बताएंगे आज इनका सवाल था कि इन असिते तो नहीं हैं इस निमवह के फटने का हमारे घर से क्या तरलूख है कि हमारे घर में कोई बड़ा नुक्सान तो होने वाला नहीं है इस प्रकार की मन में बाते चल रही है कुछ लोग आज जब कर ऐसी समय में लोग प्रियास करते तुलसिदाज जी ने क्या लिखा उसको मानने को तयार नहीं है अपनी सब बात आगे बताने को तयार बैठे हैं हम कैसे भूल सकते हैं अपने मुर्धने रिशियों को हम कैसे उनका उपहस कर सकते हैं अगर बालमिकी जी तुलसिदाज जी रामायन जी को ना लिखते तो हमें कैसे पता लगता ठीक है तो हम ऐसे विद्वानों संति के देश में हमें जरम मिला है दर्शको जीवन पर कितनी भी आँच आ जाए लेकिं हमारे रिशियों पर हमारे सास्त्रों पर कदापी आच नहीं आनी चाहिए जो हमारे सास्त्रों की निंदा करे हमारे रिशियों की निंदा करे कहीं ने कहीं मुझे नहीं लगता कि हमें वो संगती करनी चाहिए अब एक चीज और सुन लें नालंदा विश्वित ध्याले की बात आप याद करें कि जिसके हमाम में हमारा कितना विपुल साहित्य है कितना हमारा विपुल लिट्रेचर जिसके अंदर जलाया गया आप सबको पता है चानक के काल की बात रही है ये कि इतना विपुल साहित्य है कि साथ साल तक जिसकी अ पैसे मिलते थे किसके लिए लिखा है हम सबके लिए लिखा है गर्राइक अठारा अम्प रुशेषा कि रचना च्छह सास्त्रें कि रचना ब्यालीस्त Britney से अधिक तंत्र और नील करणथों की रचना एक सो आक उपनिश्दओं की रचना कितनी इसमारी काएं बली काएं, कितनी सुरुतियां कितनी चीजे लिखें हमारे रिशियों ने हमारे लिए विपल साहित्य मिलता है सनातन धरम के अंदर विपल साहित्य तो कहने का भाव कि हम अगर सो जनम भी ले लें तो हम अपने रिश्यों की तुलना कदापी नहीं कर सकते हमारे रिश्य हमारे मुनी वास्ता में तुलने है इसलिए दर्शो को हम कभी भी कोई आपको बात बताते हैं हम सास्तर का हवाला देते हैं हम उस धार में गरंत का हवाला देते हैं क्योंकि अथुन्टिसिटी कब आए रामान जी में ऐसा लिखा है जब हम कहें वेदों में ऐसा लिखा है तो हमें अच्छा लगता है अब जैसे तुलसिजाज जी ने लिखा बहुत ऐसे आज विद्वान अपने आपको बनते हैं किसा आप हनमान जी की पूजा तक महिलाओं को नहीं करने देते हैं हम मानते हनमान जी बाल ब्रहमचारी हैं आप उन्हें टेश ना करें मैंने अपनी सफतंत्र वीडियो में बताया है कि महिलाएं सो प्रतिशत हनमान जी की भक्ती कर सकती है हाँ बस उन्हें टेश ना करें पूजा करें अब तुलसिदाज जी ने स्विम इस चीज को हनमान चालीसा में परमान ना पढ़े कहीं नहीं लिखा उन्हें उन्हें साफ साफ सब्दों में लिखा है जो कोई पढ़े हनमान चलीसा कोई भी पढ़ सकता है इसको मैलाएं पढ़ें बच्चे पढ़ें हमारी बेटियां पढ़ें कोई भी पढ़ सकता है और आज ऐसी विद्वनता आ रही है कि त ने आप एक आर्टिकल नहीं लिखा लेकिन इस बात को नकालने के लिए आतुर है इसलिए मेरे दर्शो को किसी भरम में मत पढ़ना जो धरौर हमारे रिशियों ने हमारे सास्त्रों ने हमें बख्षी है हम उस धरौर की बात करते हैं यहां मैं इसलाम की बात करूंगा आपसे कोई कुछ भी कह दे लेकिन इसलाम में क्या है किसाब कुरान शरीप में ऐसा बताया है कुरान शरीप में ऐसा लिखा है उन्हों विस्वास से अपने उसके उपर और हम किसी भी तरीके से अपने सास्तर की मजाख बना ले हम किसी भी मैं किसी की तारीफ वाली बात नहीं हो एक बात चल रही है एक बात की बात आ रही है हमारे धर्व में कोई भी उटा दे कोई भी कुछ हमें कह जाए इसलिए धर्शों को मेरा आप से नर्म निवेदन है हजारों प्रकार की ऐसी तकरीरे आपको जीवन में सुनने को मिलेंगी लेकिन राइ जितना भी सर्सों के दाने जितना भी अपने मन को डगमगाना मत अपने भगवान से और अपने सास्त्र से अब आई आगे पढ़ते हैं अब हम बात रिंकु सागर के पत्र की करते हैं रिंकु सागर न है लिखा के फल फट जाते हैं इसके कई कारण है कि पेड में भी कोई प्रॉब्लम हो सकती है कहीं न कहीं कोई ऐसा कीड़ा ऐसा जर्म हो सकता है जिसकी वज़ा से फल अच्छे से नहीं हो पाते हैं नीचे जड़ में कोई बड़ा ऐसा पत्थर अवरोध हो सकता है कि जिसकी वज़े से फल पूर्टा नहीं आ पाते हैं फट जाते हैं लेकिन नहीं कोई नीचे जड़ में कोई प्रॉलम हो फिर भी यदि ऐसा होता है तो ये रणात्मक असर वास्तम में घर परिवार पे पड़ता है जिस घर की तुल सी बार बार मुर्जा जाती हो जिस घर के फल खराब हो जाते हो अर्थाज पेड लगे हो और फल सर जाता हो जिस घर में पेड हो लेकिन फल ना आते हो पेड फल दार हो जैसे केले का हो आम का हो अमरूद का हो लेकिन फल ना लगता हो तुलसी सोजतन करने पर भी तुलसी मुर्जाई रहती हो सूख जाती हो पित्र प्रकौप भी हो सकता है और आपके घर में और किसी प्रकार की बड़ी बाधा भी आपके घर में हो सकती है उसके लिए एक ही उपाय बताऊंगा आप भी सुन लीजिए रिंकू बेटा कि प्रति दिन गायतरी मंत्र कम से कम तीन माला सामने जल भरके रखें तीन माला गायतरी मंत्र की करें वनस्पती में भी जीवन होता तीन मंत्र यानि कि गायतरी मंत्र का करें तीन माला एक किस दिन लगाता सामने एक कटोरा जल भरके रखने अच्छा सा एक लीटर के आसपास या आदा लीटर और उसके बाद एक बार भजरंग भाण पढ़ें फूक मारें उस जल में वो जल उस पोधे में उस व्रक्ष में एक के जिन्डा लिएगा बाधा दूर होगी आपकी तुलसी बारबार मुर्जाती है तुलसी स्तोत्र को प्रतितिन संद्याकालिन पढ़ें या किसी मंदर की तुलसी में जब तक आपके घर की तुलसी स्वस्त ना हो किसी मंदर में जाकर के तुलसी स्तोत्र या तुलसी माता के एक सुआठ नाम vibration है वो दूर हो जाएंगे दूसरी बात कि फिर भी मैं आपसे एक बात कहूंगा कि बहुत सारे जतन करने पर भी बात ना बनती हो एक तालेस दिन लगातार अपने घर में ही गूगल की धूनी देते हुए उस जल को बार में घर में चीटे दिया करें बढ़ने के बाद और जो सुक जाते हैं उन्हें अगले दिन सुबा के समय उन पैडों में छुड़ा जल दे दे हुए थोड़ा जल रख लें बाकी तोड़ा ज्यादा जल में उसको बात करें और प्रति दिन हन्मान जी को बजरंग मार पांच बार पढ़ते समय गूगल की दूनी देना है दूनी जला के रखें और किसी ना किसी फल का यह मिस्ठान का भोग भागवान को रोज लगाएं बाद में वह फल मिस्ठान परसाद रूप में ले ले आपके घर की बादा को एक चीज और आपको बता देते हैं जो पेड़ आपको यह आप बता रहे हैं 21 दिन लगातार गाय का गोबर एक लीटर पानी में घुल ले और उसमें थोड़ा से गंगा जल मिला ले और वो पेड़ की जड़ में डालिएगा फिर देखेगा क्या रिजल्ट मिलता आब आ वी गरले आख बंद करनेए जल सामने रखरें। आए और पिरवज रंगाए नमाः ऑफ धीराए नमnaire ऑफ ऑम शूराए नमहाँ ओम योगीने नमहाँ ओम शैंता आए नमहाँ ओम हरी मरक टमर्क ट सीन महाँ हूम संजीवन शाईल पर टेर महाँ Om Mahatmane Namaha, Om Ping Lakshaye Namaha, Om Ramdhutaaye Namaha, Om Deen Vandhave Namaha, Om Sarva Tantra Savroopaye Namaha, Om Sarva Mantra Savroopavate Namaha, Om Sarva Yantratmakaye Namaha, Om Shivaye Namaha, Om Kapishwaraye Namaha, Om Mahakavyaaye Namaha, Om Sarva Rogharaye Namaha, Om Ram Bhaktaye Namaha, Om Chiranjeevne Namaha, Om Bhajrakayaye Namaha, Jahi Shri Rama, Shri Rama, Shri Rama, Shri Rama, Jahi Shri Ram, Om Ram Ramaye Namaha, Om Ram Ramaye Namaha, दीन दयाल विर्द संभारी हर हुनात मम संकट भारी संकट कटे मिटें सब पीरा जो सुम्रें हनुमत बलवीरा ओम श्री वीरवजरंगा ये नमहा कवच बना लें नेत्र बंद रखें गुप्त मत्रहम पड़ रहें अवाज सुनाई नहीं देगी ध्यान लगाएं अब तो कि नेत्र खोलने समाने रूप में हाथ जोड़ते हुँ आ जाएं तो दर्शकों प्रती दिन आपको इस ध्यान साधना से प्रती दिन जूड़ना है अब आपके जुम्मे एक काम छोड़ता हूँ वो आपकी जिम्मेदारी है हमें कम से कम आप से एक हजार आठ मालाएं चाहिए मतलब एक हजार आठ मालाएं हम चाहते हैं आप अपनी तरफ से हमें बना करके दे राम नाम की माला से हनमान जी प्रसंद होते हैं जितने भी सादू संत हैं भगवान की सेवा से और विशेष प्रकार के करम कांड से प्रसंद होते हैं ज्यान के यग से प्रसंद होते हैं और ज्यान यग से बड़ा कोई यग नहीं विद्या यग से बड़ा कोई यग नहीं एक हजार आठ मालाएं बहुत होती हैं कहने को लेकिन हमारे इस कारिकरम से कितने लोग जुड़े हुए हैं लाखों लोग देखते हैं अब बहुत से आप हमारे कारिकरम देखीएगा अंगुठे के बाजू वाली उंगली लंबी हो तो क्या होता है तकरीबन पचास लाख लोग उने देखा हाथ के अंदर क्रॉस हो तकरीबन पच्पन लाख लोग उसे देख चुके हैं केवल दो ही एपिसोड हमारे एक करोड लोग पार कर चुके हैं और उसके बाद और बहुत सारे एपिसोड आप देखेगा तो यदि हम अपने आट-दस एपिसोड भी गिन लें तो तकरीबन तकर अब जो ये खास कारिकरम ध्यान साधना है अब देखो भाई ध्यान से तो हर आदमी नहीं जूड़ पाता परभू की इच्छा होती है इससे भी सुबह से साम तक तक तकरीबन तकरीबन साथ हजार से दस हजार तक आप लोग जूड़ जाते हैं जूड़ जाते हैं ना कुछ कराना चाहता हूं क्या कराना चाहता हूं वो मैं सारी चीज़े आपको बताता रहूंगा एक हजार आठ लोगों का एक गुलदस्ता हम लोग आपसे चाहते हैं और जिसमें आपको एक चैन सिस्टम बनाना है जिसमें आपको साधक प्रवित्ति के लोग इस कारिकरम से जोडने हैं, एक आदमी को 108 व्यक्ती जोडने हैं एक आदमी को एक माला तयार करनी है माला में कितने मन के होते हैं 108 मन के होते हैं और कुछ छोटी सी और चीजें हैं जो आपके जीवन में बहुत कम आएंगी, एक दम अपना नाम नहीं लिखवाना विचार करें एक दिन दस दिन एक महीना एक साल हम तो कारिकरम देती रहेंगे हमारा तो मंतव्य है बहुत बड़ी माला आप लोगों के संग बना लेंगे लेकिन आपका भी कोई फर्ज बनता है हिंदू धर्म के नाते भगवान से जुड़ने क के नाते आपका भी एक फर्ज बनता है तो मुझे वही लोग अपना नाम लिखवा हैं जो इस कारिय में शक्षम हो जो दिख्षा लेना चाहते हैं वह सेपरेट बात है हां अगर दिख्षा के भी कुछ लोग ऐसा कर लें तो अत्तम बात होगी मिले लिए इससे बड़ा में गुब्राम देते हैं जैमा इंद्राक्षी चाहिए और मेरी प्रॉब्लम थी कि मेरी शादी फिक्स नहीं हो रही थी आपने कंगन का उपाई बताए था और मैंने उपाई किया भी और पंदर दिन के अंदर मेरी शादी फिक्स हो गए देखेवार देखेवार देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सके हमारा कारिक्रम सबसे पहले और अधिक जानकारी के लिए फेस्बुक पेश को लाइक करना न भूलें